Okay, थोड़ी देर के लिए जब तक मैं आपको ये बता रहा हूं सारी डिटेल्स, तब तक आप लोगों के अनम्यूट करने के राइट्स मैंने विड्रॉ करे हैं, और लेकिन बाद में जैसे ये पूरा मैं बता देता हूं उसके बाद में मैं आपको अनम्यूट राइट हटा दूंगा। आप लोग जो है कोई भी सवाल है, कुछ भी पूछना चाहते हैं, डेफिनेटली पूछ सकते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग के अंदर ही बता दूं, मैं कोई भी कोर्स आपको सेल नहीं करने आया हूं। सीधी डे वन है, क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। कैसे ये पूरा कोर्स कवर अप रहेगा, कैसे आगे बढ़ेगा, सारी चीजें आपको मैं बताने वाला हूं, ठीक है ना। सो बेसिक बेसिकली ये नाइंटी डेज का फ्री डिजिटल मार्केटिंग कोर्स है, जहां पे फ्री लाइव क्लासेस आपको मिलने वाली हैं। अब इसमें जो है क्या क्या कवर अप रहेगा, तो डेफिनेटली सबसे पहले आज के लिए हम आपको किससे ये सीख रहे हो, कंपनी के बारे में हम बात करेंगे, हमारी टीम के बारे में बात करेंगे, कौन कौन सी सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं, राइट, हमारे कस्टमर्स का क्या एक्सपीरियंस है, और आपको क्यों डिजिटल मार्केटिंग सीखनी चाहिए, और एनरोलमेंट प्रोसेस क्या है, ये चीजें हम आज के इस सेशन के अंदर कवर अप करने वाले हैं। तो पहले बात करते हैं कंपनी के बारे में। तो डेफिनेटली कंपनी का नाम है टीजीएम इन्फोटेक प्राइवेट लिमिटेड, एक एडटेक कंपनी है। ऑलरेडी हम लोग कोर I T के लिए काम कर रहे हैं, जिसमें लाइक नेटवर्किंग कोर्सेज हो गए, कंप्यूटर के सर्वर कोर्स हो गए, क्लाउड हो गए, फायरवॉल्स वगैरह के हो गए, उसमें काम कर रहे हैं। लेकिन अभी जो है हम डिजिटल मार्केटिंग के अंदर भी आगे बढ़ रहे हैं। तो डिजिटल मार्केटिंग के भी ऑलरेडी हम लोग जो है अपने क्लाइंट्स को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, और अभी इसका नॉलेज जो है हम स्प्रेड कर रहे हैं, नॉलेज भी इसका देना, यानी कि कोर्सेज में हमने स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है जी। तो ये आपका कंपनी के बारे में। अब यहाँ पर अगर हम बात करें हमारी टीम के, तो चार कोर टीम मेंबर्स हैं जो डिसीजन मेकर्स हैं। पहला है मंजीत सिंह, यानी कि मेरा नाम है ये, मैं इस कंपनी का फाउंडर हूं, डायरेक्टर हूं एंड सी ई ओ हूं, राइट। फिर यहाँ पे नीतू सिंह जी हैं, तो ये आप मैडम जो है वो डायरेक्टर हैं एंड बिजनेस डेवलपमेंट है। और ये है आपके मनीष सिंह जी जो वेब डेवलपमेंट को हेड करते हैं। और नीचे है आपके अभिलाषा भाटिया जो कि एडमिनिस्ट्रेशन और जो है सपोर्ट को जो है हमारे हेड करते हैं। और आपको जो सपोर्ट मिलेगी, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो यही आपको प्रोवाइड करने वाले हैं वो सपोर्ट भी, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पे we always give the best for our students. अभी तक जितने भी हमारे अदर कोर्सेज को टेक्निकल वाले रहे हैं, वहां पर हमने कोशिश करी है कि जितना अच्छे से हम जो है नॉलेज को दे सकें उतना नॉलेज हम देते हैं। लेकिन अभी डिजिटल मार्केटिंग के अंदर जो है ये काफी हमने जो है मेहनत करी है, सारी चीजों को रेडी करा है सो that कि आप लोग जो है बहुत अच्छे से डिजिटल मार्केटिंग को सीख सके। अब ये डिजिटल मार्केटिंग हमने ऑलरेडी अपने क्लाइंट्स को भी दिया है सर्विस, और साथ ही साथ हम अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए भी जो है इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है जी। अब बात करते हैं यहाँ पे हम क्या क्या सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं। सो, हम लोग यहाँ पे सर्च इंजिन ऑप्टिमाइजेशन को हमारे क्लाइंट्स के लिए सर्विस देते हैं, कंटेंट मार्केटिंग करते हैं, वेब डेवलपमेंट करते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग करते हैं, ईमेल मार्केटिंग करते हैं और साथ में आपकी जो पेड एड्स होती हैं लाइक गूगल एड्स हो गया, फिर आपका फेसबुक एड्स हो गया, इंस्टाग्राम एड्स वगैरह हो गया, तो ये हम अपने क्लाइंट्स के लिए और हमारे खुद के बिजनेस के लिए जो है एड्स को रन करते हैं। अब मैं आपको एंड में दिखा, कल बीच में जब हम नेक्स्ट सेशन में आएंगे तो वहां पर मैं आपको ये दिखाऊंगा भी कि किस तरीके से जो है ये सारा सेशन जो हम लोग जो एड है वो रन करते हैं और अब तक कितनी एड हम रन कर चुके हैं, राइट। तो वो सारी चीजें जो है मैं आपको लाइव विद प्रूफ जो है वो दिखाने वाला हूं, सो that कि आपको पता चल जाए कि यार वाकई हमारे पास में डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपीरियंस है या नहीं है। एक बार आप आगे बढ़ जाएंगे तो डेफिनेटली आप चीजें समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे और उसके बाद तो डेफिनेटली आपको जो है चीजें समझ में आने लग जाएंगी, तो आपको ऑटोमेटिकली एक्सपीरियंस भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं हमारे एक्सपीरियंस की। सो, हमने ऑलरेडी बहुत सारे क्लाइंट्स को सर्विस दी हुई है, अलग अलग सर्विसेज डिजिटल मार्केटिंग की, not only in India but from abroad भी। लाइक ऑस्ट्रेलिया में हमारे क्लाइंट्स हैं, मलेशिया में हमारे क्लाइंट्स हैं, कनाडा के अंदर हमारे क्लाइंट्स हैं और लंदन के अंदर हमारे क्लाइंट्स हैं, ऑस्ट्रिया के अंदर हमारे क्लाइंट्स हैं और इंडिया के अंदर तो डेफिनेटली अवेलेबल है, राइट। तो ये हमारा एक्सपीरियंस अब तक का जिसमें हमने क्लाइंट्स को सर्विस दी है। अब वही नॉलेज जो है जो हमने अपने बिजनेस के लिए, अपने क्लाइंट के बिजनेस के लिए किया, वही नॉलेज अब आप सबको भी देने जा रहे हैं। सो बेसिकली ये डिजिटल मार्केटिंग का जो है हम वैसे तो दो हज़ार बीस से भी पहले के करते आ रहे हैं, लेकिन उस लेवल पे नहीं करते थे जिस लेवल पे अब कर रहे हैं। तो धीरे धीरे हमारे क्लाइंट से हमारे साथ बढ़ना स्टार्ट करा और धीरे धीरे जो है ये आपका जो ग्राफ है वो इंक्रीज हो रहा है, राइट। तो डेफिनेटली ये हमारी एक्सपर्टीज अब बन चुका है। तो अब हम आपको नॉलेज देने के लिए भी तैयार हैं, चाहे वो किसी भी तरीके का हो, चाहे वो क्लाइंट्स को लाना हो, लीड्स जनरेट करनी हो, कोई भी से प्रोडक्ट हो या सर्विस हो उसको सेल करना हो, किसी भी तरह का आपका लीड की आपको रिक्वायरमेंट है, टारगेट ऑडियंस की रिक्वायरमेंट है, सोशल मीडिया मैनेजमेंट है, एस ई ओ है, राइट। हर तरीके की जो सर्विस है वो हम यहाँ पे आपको सिखा भी सकते हैं और आपको क्लाइंट्स कैसे लाने हैं, उनके लिए आपको कैसे काम करना है ये भी बताएंगे, राइट। सो बेसिकली हमारे पास में अब क्या है, एक्सपीरियंस हो गया है हमारे पास, अब एक प्रोफेशनल टीम है जो डिजिटल मार्केटिंग को हेड करती है, अफोर्डेबल प्राइस हमारे हैं, इसीलिए अब हमारा जो डिजिटल मार्केटिंग है वो भी ग्रो कर रहा है। और डेफिनेटली अब जो हमारी कंपनी जो है एक सर्टिफाइड है लीगली डिजिटल मार्केटिंग को सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। You can see हमारे पीछे जो है सारे गवर्नमेंट के जो सर्टिफिकेट्स uh, वगैरह की रिक्वायरमेंट होती है वो सारे अभी यहाँ पे लगे हुए हैं, right. So why digital marketing, आप लोगों को डिजिटल मार्केटिंग क्यों सीख लेना चाहिए? सो बेसिकली आज की डेट में अगर बात करें डिजिटल मार्केटिंग क्यों सीखना चाहिए, बहुत सिंपल सी चीज है उसके बारे में।
आज चाहे छोटी से छोटी कंपनी हो या बड़ी से बड़ी कंपनी हो, कोई भी बड़ा ब्रांड है या छोटा ब्रांड है, कोई फर्क नहीं पड़ता। हर कोई चाहता है मेरे ब्रांड के बारे में अवेयरनेस जाए, मेरा प्रोडक्ट हो या सर्विस हो वो सेल हो, ताकि वो कंपनी बेनिफिट ले। तो डेफिनेटली यहां पर जो है इस डिजिटल मार्केटिंग की हेल्प ली जाती है। जिनको डिजिटल मार्केटिंग का नॉलेज है, फ्रीलांसर्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। और आज बहुत सारी कंपनी एजेंसीज हैं जो डिजिटल मार्केटिंग का नॉलेज जिनके पास है उनको हायर भी करती हैं। आप एज अ जॉब के लिए भी काम ले सकते हैं इस नॉलेज को, आप एज अ फ्रीलांसर भी काम कर सकते हैं, या फिर आप खुद की डिजिटल मार्केटिंग कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी जो है आप डिजिटल मार्केटिंग सीख के आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि यहां पर हम हर वो चीज आपको बताने वाले हैं, हर वो डिटेल आपको बताने वाले हैं जो एक डिजिटल मार्केटर के लिए चाहिए होती है सक्सेसफुल होने के लिए, उसने के बिजनेस को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए, चाहे फिर वो आपका सोशल मीडिया मार्केटिंग के जरिए करना हो, वेब ऑप्टिमाइजेशन करना हो यानी कि एस ई ओ वगैरह करना हो, या फिर आपका डिजिटल डेटा एनालिसिस वगैरह करना हो, गूगल एड्स वगैरह रन करना हो, हर चीज का नॉलेज यहाँ पे आपको मिलने वाला। अभी मैं नाइंटी डेज में क्या पढ़ने वाले हैं उसका पूरा ब्रोशर भी आपको दिखाने वाला हूं। तो मैं ओपन कर लेता हूं यहाँ पे, जस्ट गिव मी मिनट। तो ये देख सकते हैं, ये आपका नाइंटी डेज का एकदम स्टेप बाय स्टेप चीजें आपको दी गई हैं, बनाई गई हैं हमारे पास ऑलरेडी। तो ट्रेनर्स इसमें, इस पूरे कोर्स में आपको तीन ट्रेनर्स मिलेंगे। पहला मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, फिर आपको जो है मनीष सिंह जी पढ़ाने वाले हैं, फिर तीसरा है यहाँ पे अभिलाषा भाटिया जी आपको पढ़ाने वाले हैं। तो ये तीन ट्रेनर मिलके आपका पूरा नाइंटी डेज का जो डिजिटल मार्केटिंग कोर्स है इसको कवर अप करवाने वाले हैं। ठीक है जी, ये हमारा ऑफिस का एड्रेस वगैरह है, आप गूगल पे सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। अब यहां पर जो है आपका अबाउट अस की बात करें, कंपनी का ऑलरेडी मैंने आपको अपने बारे में बता दिया है। अबाउट कोर्स की बात करें तो डेफिनेटली अभी वन बाय वन करके समझते हैं नाइंटी डेज के सिलेबस में क्या क्या कवर अप रहेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्राफिक डिजाइनिंग की। ग्राफिक डिजाइनिंग के अंदर हम कैनवा से स्टार्ट करेंगे। अब कैनवा क्यों इंपॉर्टेंट है ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए, हर चीज वो एक्सप्लेन करेंगे। या भी ब्रोशर्स आपको जो है ग्रुप के अंदर दे भी दिया जाएगा ताकि आप इसको डाउनलोड करके एक एक डिटेल को कवर अप कर सकें, राइट। यहाँ पे पूरा ग्राफिक डिजाइनिंग कैनवा के अंदर हम इस्तेमाल करेंगे, राइट। किस तरीके से आपको काम करना है, कैसे आपका कैनवा आपको हेल्प कर सकता है ब्रांड बिल्डिंग वगैरह के लिए, राइट। काफी सारी चीजें होती हैं जो हम यहाँ पे कवर अप करेंगे। Then आपका वर्डप्रेस से वेबसाइट हो, चाहे वो आपका ब्लॉगिंग करना हो, तो किस तरह का भी हो, तो वो सारा चीज हम यहाँ पे कवर अप करेंगे। ब्लॉगिंग क्या होता है, ब्लॉग क्या होता है, how to make money with the blog, कैसे आप उसको आप मोनेटाइज कर सकते हैं, किस तरीके के आपको वो टास्क लिखने, जो आर्टिकल्स लिखने होते हैं लिखने चाहिए ताकि वो अट्रैक्टिव भी लगे। कोई भी अगर आपके ट्रैफिक पे, आपके ब्लॉग के पेज पे आए तो डेफिनेटली वो काफी देर वहां पे रुके।
राइट। और फिर जो है आपकी वेबसाइट को किस तरह से हम लोग जो है गूगल सर्च कंसोल वगैरह में लिस्ट करते हैं, कैसे टॉप पे लेकर आएंगे, वो हर चीज जो है आपको कीवर्ड रिसर्च वगैरह कैसे करने, तो हर चीज हम यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। तो you can see domain name के बारे में बात करेंगे, एस एस एल के बारे में बात करेंगे, होस्टिंग क्या पूरा डिटेल लेंगे, डी एन एस सर्वर्स के बारे में बात करेंगे, वर्डप्रेस के बारे में बात करेंगे, थीम्स के बारे में हम यहाँ पे पूरा डिटेल में जाएंगे, चाहे वो इंस्टॉलेशन है, चाहे फिर वो आपका जो है उसके बारे में अंडरस्टैंडिंग है, कस्टमाइजेशंस वगैरह है, प्लगइन्स के बारे में हम पूरा डिटेल में जाने वाले हैं। फिर कैटेगरीज कैसे क्रिएट करी जाती है, कैसे आप इंपोर्ट वगैरह कर सकते हैं, मेन्यूज वगैरह कैसे क्रिएट करे जा सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेन्यूज होते हैं, वो कैसे कवर अप किए जाएंगे, क्रिएट किए जाएंगे, वो आपका पूरा आएगा। पेजेस कैसे बनाए जाते हैं, अगर कोई आप एक बिजनेस वेबसाइट बनाते हो या फिर एक ब्लॉग वेबसाइट बनाते हो, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, कैसे काम करना है, पोस्ट कैसे लिखे जाते हैं, कहां से आपको उसके लिए कंटेंट लाना है ताकि वो यूनिक भी रहे और एस ई ओ फ्रेंडली भी हो, ये बैकलिंक्स कैसे क्रिएट करते हैं, वेब की जो आपकी स्टोरीज है वो कैसे काम करेंगी, गूगल्स के साथ में कैसे इसका इंटीग्रेशन वगैरह करना है सर्च कंसोल के जरिए, तो ये पूरा हम जो है वेबसाइट के बारे में कवर अप करेंगे। Then उसके बाद में हम बात करें यहाँ पे ई कॉमर्स वेबसाइट। आज की डेट में ड्रॉप शिपिंग हो गया, एफिलिएट मार्केटिंग हो गया, राइट, या इस तरह की आपकी खुद की कोई प्रोडक्ट या सर्विस है, कोई कोर्स है आपके पास में, तो उसको कैसे आप ई कॉमर्स वेबसाइट बना के आप आगे सेल कर सकते हैं, चाहे फिर उसमें पेमेंट गेटवे का इंटीग्रेशन करना हो या टैक्सेशन, शिपिंग वगैरह करनी हो, ईमेल की सेटिंग्स वगैरह करनी हो, हर चीज हम यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। इनवॉइस कैसे जनरेट होंगी, लाइव चैट्स वगैरह कैसे काम करेंगी, कोर्स सेल कैसे होगा, एल एम एस प्लगइन्स वगैरह अगर आपके कोर्सेज हैं तो डेफिनेटली एल एम एस प्लगइन भी चाहिए होगा, राइट। वू कॉमर्स फॉर शॉपिंग की वेबसाइट पूरी हम यहाँ पे रेडी करने वाले हैं। Then उसके बाद में हमारे पास में बिजनेस की वेबसाइट के लिए ऑन वर्डप्रेस वो पूरा यहाँ पे सीखने वाले हैं कैसे बनाए बनाई जाएगी। फिर आपका आता है लैंडिंग पेजेस। अब लैंडिंग पेजेस बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, क्यों? क्योंकि एक वेबसाइट पे जब कोई ट्रैफिक आता है तो उसके पास में मल्टीपल डिस्ट्रैक्शन पॉइंट्स होते हैं, क्योंकि वहां पे हर प्रोडक्ट हर सर्विस के बारे में हमने जो है इंटरलिंक किए हुए हैं। तो क्लाइंट जो है वो डिसीजन कई बार नहीं बना पाता कि कौन सी सर्विस लेनी चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट मुझे परचेस करना चाहिए, राइट। तो वहां पे कंफ्यूजन की वजह से कई बार जो है वो परचेस नहीं भी करता है। लेकिन लैंडिंग पेज जो है ये एक हाई कन्वर्जन, जो आपके चाहे लीड कन्वर्ट करनी हो, प्रोडक्ट सेल करने हो, सर्विस सेल करनी हो, तो वहां पर आपको लैंडिंग पेजेस का बहुत इंपॉर्टेंस होता है।
और लैंडिंग पेज और वेबसाइट्स के बीच में बहुत बड़ा एक डिफरेंस होता है। यहाँ पे बिना कोडिंग के आपको जो है, चाहे वो बिजनेस वेबसाइट की बात करी हमने, चाहे हम यहाँ पे लैंडिंग पेजेस की बात कर रहे हैं, या फिर हम जो है वो कॉमर्स या ई आपके ई कॉमर्स की वेबसाइट्स की बात करें, हर चीज आप बिना कोडिंग के बहुत आसानी से कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, वो सारी चीजें मैं यहाँ पे आपको सिखाने वाला हूँ, राइट। लैंडिंग पेज के बाद में you can see हम बात करने वाले हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि अगर आप अपनी वेबसाइट तो बना ली, लेकिन वेबसाइट पे ट्रैफिक भी लेना लाना है, तो ट्रैफिक लाने के दो तरीके, या तो पैसा लगा के ऐड चलाओ तो ट्रैफिक आ जाएगा, दूसरा है ऑर्गेनिकली एस ई ओ करके आप गूगल में रैंक करवा लो। एक बार गूगल में रैंक हो गई तो बिलीव मी आपको इतना ट्रैफिक मिलेगा, इतना ट्रैफिक मिलेगा, आपको ऐड चलाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन उसके लिए आपको एस ई ओ आना चाहिए। ये एस ई ओ का नॉलेज आप खुद के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, अपने क्लाइंट्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, राइट। तो सब जगह पे हम एस ई ओ में यहाँ पे हर डिटेल यहाँ पे you can see हम यहाँ पे लिखी गई है। ये आपको अभी ग्रुप के अंदर दे दिया जाएगा ब्रोशर, आप इसको डाउनलोड करके एक एक पॉइंट को पूरा चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में गूगल एड्स। अब गूगल एड जो है ये एक सिंपली अगर हम बात करें एक नए, मैं मेरी पर्सनली बात करता हूं, मैंने भी सोचा था यार गूगल एड तो ओपन ही ओपन प्लेटफॉर्म है, कोई भी साइन इन करो, पेमेंट डालो और एड रन कर लो, क्या दिक्कत है उसमें। ये लेकिन मेरी सोच गलत थी। क्यों? क्योंकि जब मैंने उसमें पैसा लगाना स्टार्ट करा तो जैसे मैं एड रन करता हूं, जितना भी पैसा लगा रहा हूं, चाहे वो सौ रुपया लगा रहा हूं, चाहे पांच सौ लगा रहा हूं या दो हजार लगा रहा हूं, मैंने दस हजार भी लगा के देखे, वो चुटकियों के अंदर, यानी कि टाइम ही नहीं लग रहा, वो सारा कंज्यूम कर जा रहा है गूगल एड सारी रन हो जा रही है, आपका पूरा बजट खत्म हो जा रहा है। फिर धीरे धीरे चीजों को मैंने समझा, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आई, क्योंकि इतनी सारी सेटिंग्स, इतनी सारी चीजें हैं उसके अंदर। तो फिर फाइनली मैंने एक कोर्स ज्वाइन करा गूगल के साथ में, राइट। वहां पे मैंने सीखा, सर्टिफाइड हुआ, फिर जाकर मैंने पहले गूगल एड्स को दोबारा देखा तो नजरिया समझ में आया कि चेंज हो गया, अब क्या चीज मैं कितनी गलतियां कर रहा था बाद में समझ में आया। और उसके बाद में जो है मैंने पैसा लगाना स्टार्ट करा। तो स्टार्टिंग के अंदर जो है थोड़ी सी डिफिकल्टीज रही, लेकिन स्लोली ग्रेजुअली आज ये कंडीशन आ गई है, अगर मैं थ्री हंड्रेड रुपीज लगाता हूं तो थ्री हंड्रेड ही कंज्यूम हो रहा है, राइट। बहुत सारी एरर्स आती है, कई बार आपका लिमिट बाय बजट आता है गूगल एड्स के अंदर। तो बेसिकली वो क्यों आ रहा था, क्योंकि मैं बहुत सारी मिस्टेक्स कर रहा था। आज जब मैं एड रन करता हूं वो सक्सेसफुली रन भी होती हैं और उनके रिजल्ट्स भी आते हैं, क्योंकि सारी चीजें अब समझ में आ गई हैं कैसे क्या होता है। तो यहाँ पे गूगल एड्स आपको डैशबोर्ड्स के बारे में, चाहे वो अकाउंट स्ट्रक्चर के बारे में, आपके रेपुटेशन मैनेजमेंट के बारे में, एडवांस फीचर एंड एडवर्टाइजमेंट है, टाइप्स ऑफ गूगल एड्स के बारे में हम यहाँ पे प्रैक्टिकल करने वाले हैं, कन्वर्सेशंस सेटअप कैसे करनी होती है, कन्वर्सेशन कैसे आपको सेटअप की जाता है, वो होता क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, ये कवर करने वाले हैं। Keyword planner, keyword research, keyword matching types के बारे में हम यहाँ पे पूरा सीखने वाले हैं। कीवर्ड जो थीम मैचिंग्स होती हैं, गूगल की एड कॉपीज होती हैं, एक्सटेंशंस होती है, कैंपेन्स होते हैं, क्वालिटी स्कोर्स वगैरह होते हैं, लीड जनरेशन होता है, शॉपिंग एड्स होती हैं, यूट्यूब एड्स होती हैं जिसको वीडियो एड्स भी कह सकते हैं हम, डिस्प्ले एड कैंपेन्स वगैरह होते हैं, राइट। फिर आपका जो है कैंपेन ऑप्टिमाइजेशंस की बात करें वो आपका कैसे होगा, फिर आपके जो भी एनालिसिस कैसे करा जाता है ताकि और बेटर परफॉर्मेंस हमें मिल सके। तो ये काफी सारी चीजें हैं जो गूगल एड के अंदर हम यहाँ पे सीखने वाले हैं, राइट। Then आपका आता है सोशल मीडिया मैनेजमेंट। तो आप हम यहाँ पे जो है सोशल मीडिया से मैनेजमेंट से पहले आपका फेसबुक एड्स और इंस्टाग्राम एड्स की मास्टरी करेंगे। यहां पर हम चैलेंज भी एक्सेप्ट करेंगे कि let's see एक एक चीज बनाएंगे, एक वेबसाइट बनाएंगे, आपके साथ में बनाएंगे, उस वेबसाइट के ऊपर में कुछ प्रोडक्ट बनाएंगे, प्रोडक्ट कैसे बनाने हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको। उसको फिर जो है एक चौबीस घंटे के लिए या अड़तालीस घंटे के लिए चैलेंज एक्सेप्ट करेंगे, देखेंगे जो हमने सेटअप करा आपके सामने, क्या वो हम एड चला के सेल कर पा रहे हैं, क्या उससे हम प्रॉफिट जनरेट कर पा रहे हैं। तो बेसिकली ये कैसे काम करता है पूरा प्रैक्टिकल चैलेंज के साथ में हम आगे काम करने वाले हैं, चाहे वो आपका फेसबुक एड्स हो, चाहे फिर आपका जो है you can see काफी सारी चीजें होती हैं इसके अंदर में भी, तो वो सारी डिटेल हम यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। Then आपका social media management and optimization, चाहे वो आपका फेसबुक का पेज हो, प्रोफाइल हो, या इंस्टाग्राम का पेज या प्रोफाइल हो आपकी, यूट्यूब के बारे में भी हम यहाँ पे पूरा बात करने वाले हैं, डिटेल में समझने वाले, ताकि वीडियोस जो हैं वो काफी अच्छे से जो है वो आपकी प्रेजेंट हो, सब हर चीज आप यहाँ पे कवर अप करेंगे। पिंटरेस्ट के बारे में हम पूरा डिटेल में यहाँ पे समझेंगे, लिंक्डइन के बारे में पूरा समझेंगे ऑप्टिमाइजेशन, एंड फाइनली व्हाट्सएप के बारे में भी समझेंगे। आप बोलोगे सर व्हाट्सएप में क्या है, ये तो डेली हम लोग यूज करते हैं। डेफिनेटली हम लोग डेली इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उस व्हाट्सएप का इस्तेमाल डेली बेसिस पे जिस पर्पस के लिए करते हैं वो एक डिफरेंट मेथड होता है। लेकिन जब हम उसी व्हाट्सएप को बिजनेस के लिए इस्तेमाल करते हैं, लीड जनरेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो एक कॉन्सेप्ट डिफरेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पे वो सब चीजें हम कवर अप करेंगे। Then tools and techniques के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे डिजिटल मार्केटिंग की। ईमेल मार्केटिंग, आप बोलोगे सर ईमेल मार्केटिंग में क्या दम होगा, लेकिन जितना दम ईमेल मार्केटिंग के अंदर है उतना दम आप देखेंगे गूगल एड्स के अंदर या फेसबुक एड्स के अंदर या फिर आपका जो है इंस्टाग्राम एड्स के अंदर भी उतना दम नहीं है जितना ईमेल मार्केटिंग में आज भी पावर है।
राइट। तो ये भी मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाऊंगा। ये सारी चीजें हम अपने बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, डेली बेसिस के इस्तेमाल किया जा रहा है, और उसके बाद में हम जो है आगे बढ़ रहे हैं, बिजनेस को डेवलप कर पा रहे हैं। तो ये सब यहाँ पे प्रैक्टिकल बताने वाला हूं। फिर हम यहाँ पे बात करने वाले कंटेंट राइटिंग, किस तरीके से कंटेंट को राइट करना है, ट्रेंडिंग कंटेंट जो है वो उसको कैसे ढूंढना है, है ना। तो ये सारी चीजें, कंटेंट राइटिंग, आर्टिकल जो लिख रहे हैं हम वो एस ई ओ फ्रेंडली भी होने चाहिए, ताकि एक एस ई ओ फ्रेंडली होगा तभी उसका बेनिफिट मिलेगा। सोशल मीडिया पोस्ट कैसे लिखे जाते हैं, वेबसाइट कंटेंट कैसे लिखा जाता है, कॉपीराइटिंग कंटेंट कैसे लिखा जाता है। फिर उसके साथ में हम यहाँ पे कुछ ए आई टूल्स का इस्तेमाल करके देखेंगे। ए आई टूल्स जो है, अभी आप लोग हमारी ऑफिशियल जो वेबसाइट है टीजीमाकैट डॉट कॉम, इसके ऊपर में भी आप देखेंगे कि हमारी जो डेवलपमेंट टीम है उसने अभी चैट जी पी टी और ए आई टूल्स का इस्तेमाल करके, ए पी आईज का इस्तेमाल करके खुद का एक चैटबॉट बना दिया, ए आई बना दिया है, राइट। अभी इंटीग्रेशन उसकी कुछ टेस्टिंग चल रही है, कुछ हम उसको ट्रेन कर रहे हैं, कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, उसको सारे नॉलेज दिया जा रहा है, और आप देखेंगे जैसे वो आपका रिलीज होगा बहुत ही अमेजिंग होगा। तो आप अपने क्लाइंट्स के लिए कैसे उस चीज को इंप्लीमेंट कर सकते हैं वो हम यहाँ पे प्रैक्टिकल आपके साथ में दिखाने वाले हैं, राइट। सो ये सारी चीजें। Then how to crack a job, अगर आप जॉब के लिए जाते हैं तो इंटरव्यू कैसे क्रैक करनी चाहिए, कैसी कौन कौन से सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, कैसे आपने उसके लिए जवाब देने हैं, कैसा आपका नॉलेजेबल होना, कैसा नॉलेजेबल आपका आंसर होना चाहिए ताकि आप सेलेक्ट हो जाओ। काफी सारी चीजें हम यहाँ पे आपको पूरा रिज्यूम बिल्डिंग के की पॉइंट्स क्या होंगे, टाइप ऑफ कम्युनिकेशंस वगैरह कैसे होंगे आपके, हर डिटेल आपको कवर अप करवाई जाएगी। अगर आप एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, चाहे वो एक फ्रीलांसर हो, तो बिजनेस फ्रीलांसर को भी बिजनेस चाहिए होगा, तो लीड कैसे आएंगी, लीड कन्वर्ट कैसे होंगी, कितना चार्ज करना चाहिए, कैसे वो लीड आएंगी हमारे पास में, ऑर्गेनिकली आएंगी तो कितनी आएंगी, राइट, कौन कौन से ऐसे की पॉइंट्स है जहां से आ सकती हैं, पेड एड्स में कैसे लीड जनरेट होंगी, कैसे कितनी इन्वेस्टमेंट वगैरह करनी पड़ेगी, हर डिटेल जो है यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल, आपको पैसे नहीं लगाने हैं बट मैं पैसे लगा के आपको दिखाने वाला हूं और प्रैक्टिकल उसके रिजल्ट्स भी आपको दिखाने वाला हूं ताकि आप एक अपना बिजनेस जो है वो बढ़ा सकें। और एट the and मैं ये भी बताऊंगा कि आपको अगर बिजनेस स्टार्ट करना है, राइट, लेकिन आपको नहीं क्लाइंट्स मिल रहे, कोई बात नहीं, आप हमसे हेल्प ले सकते हैं, हम आपको क्लाइंट आपके लिए लाके दे सकते हैं डेफिनेटली, क्योंकि हम आपको क्लाइंट लाके दे रहे हैं तो डेफिनेटली उसके लिए हमें आपको कुछ पे करना पड़ेगा, क्योंकि हम लीड आपको दे रहे हैं, परफेक्ट क्लाइंट लाके दे रहे हैं, जो भी आपको बिजनेस देंगे बहुत अच्छा बिजनेस दे सकते हैं। तो ऐसे क्लाइंट्स हम आपको लाके दे सकते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट में आपको डेफिनेटली हर लीड के बारे में अगेंस्ट में आपको कुछ ना कुछ हमें पे करना पड़ेगा, चाहे वो परसेंटेज दो परसेंट हो या तीन परसेंट हो, चार परसेंट हो, एक परसेंटेज फाइनल करेंगे, उसके हिसाब से जो है आपको सारी चीजें दी जाएंगी, लीड्स भी दी जाएंगी, क्लाइंट्स भी दे दिए जाएंगे, राइट। सो बेसिकली ये डिजिटल मार्केटिंग जो है वो वैसे तो मार्केट के अंदर इसका forty eight thousand rupees charge करते हैं, लेकिन यहां पर आपको hundred percent free, right, hundred percent आपको फ्री जो है ये सिखाया जा रहा है। तो यहां पर आपको क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे, लाइव सेशंस रहेंगे, प्रैक्टिकल क्लासेस रहेंगी, रियल टाइम प्रोजेक्ट्स रहेंगे, सिक्सटीन आपके मॉडल्स यहाँ पे रहेंगे, जॉब असिस्टेंस, hundred percent internship आप हमारे साथ कर सकते हो, पी डी एफ नोट्स वगैरह, फिर आपकी कम्युनिटी एक्सेस मिलेगी, आपको कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट यहाँ पे मिलेगा, और जो क्लास की रिकॉर्डिंग्स हैं वो आपको वन ईयर एक्सेस के साथ में दी जाएंगी। ठीक है जी, ये आपका पूरा सिलेबस है। यहाँ पे कुछ कंपनीज हैं जहां पे ऑलरेडी हमारे कुछ ऑफलाइन में जो स्टूडेंट्स के साथ में हमारा एक्सपीरियंस रहा है, उनमें से कुछ यहाँ पे जो आप प्लेस हुए हैं, कुछ हमारे I T के स्टूडेंट यहाँ पे काम कर रहे हैं इन कंपनीज के अंदर में, तो अभी तो मिक्स मैच है। तो ट्रेनर्स के बारे में यहाँ पे आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। ये जो वर्क आपका ब्रोशर है ये आपको थोड़ी देर में मैं आपको ग्रुप के अंदर शेयर कर दूंगा, ताकि आप एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से डिटेल में सीख लें। वापस चलते हैं प्रेजेंटेशन के ऊपर में। तो ये हमने सिलेबस कवर अप कर लिया, राइट। अब what you will get, definitely study material, live class की रिकॉर्डिंग्स मिलेंगी, कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको यहां पर मिलने वाला है। ठीक है जी। Then कौन ज्वाइन कर सकता है, तो बेसिकली मैं यहां पर आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग के लिए मेहनत कर रहा हूं, तो मुझे यहां पे जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, वाकई अगर सीरियस हो डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए, जहां पर मैं अपने पहले पांच दिन आपको प्रूफ भी दूंगा, राइट, कि हम लोग किस तरीके से डिजिटल मार्केटिंग अपने बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो पहले पांच दिन आपको सिखाया जाएगा और उसके बाद आपसे आपका एक एग्जाम लिया जाएगा, जिसमें मिनिमम पैंतालीस मार्क्स आपके लिए मैंडेटरी हैं, आपको जो पास करना होगा। अगर आप पास करते हैं तो आप आगे की क्लास के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप ये पैंतालीस मार्क्स नहीं ला पाते हैं, पहले पांच दिन में जो पढ़ाऊंगा उसी में से सवाल भी पूछे जाएंगे, ठीक है। तो पैंतालीस मार्क्स अगर आप लेके आते हो तो आप हमारे लिए आगे की जो क्लासेस अटेंड करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। सिंपल रूल है, राइट। बस यहाँ पे आपको क्या करना है, कल से आपकी, आज तो सिर्फ इंट्रोडक्शन था, कैसे क्या प्रोसेस रहेगा, क्या कोर्स का सिलेबस रहेगा, ये सारी चीजें बता दी। कल से हम स्टडी करना स्टार्ट करेंगे without wasting any time, right. पहले पांच दिन, बाकी दिन अगर आप इधर उधर हो जाते तो मैं चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले फाइव डेज जो है आपको अटेंडेंस लाइव क्लास के अंदर लगाना मैंडेटरी है।
राइट। सो बेसिकली दो बैच हैं, मॉर्निंग एंड इवनिंग। मॉर्निंग का जो टाइमिंग है वो दस से ग्यारह बजे तक है और इवनिंग का जो टाइम है वो आपका same nine thirty to ten thirty रहेगा। तो आप जिस भी बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर मॉर्निंग के अंदर दो से ज्यादा स्टूडेंट नहीं हुए, क्योंकि अभी अटेंड बहुत हमने कुछ मार्केटिंग इसके लिए करी नहीं बहुत ज्यादा, अगर आपका दो स्टूडेंट होंगे तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। इवनिंग में ही ज्वाइन करेंगे हम, एक ही बैच रन करेंगे। अगर मॉर्निंग में तीन से ज्यादा स्टूडेंट हुए तो हम मॉर्निंग वाला बैच भी रन करेंगे, नो प्रॉब्लम। लेकिन पहले पांच दिन जो है आपका मॉर्निंग वाला बैच और इवनिंग बैच वाला जो दोनों आपके रन करेंगे, जिसका टाइमिंग आपको मिल जाएगा। अब आपको कैसे ज्वाइन करना है, तो अभी जो है मैं टीम से रिक्वेस्ट करूंगा चैट के अंदर वो फॉर्म डाल दें जहां से आप लोग एनरोल करेंगे, राइट। कोई चार्ज पे नहीं है, फ्री है, बस आपको आपको डिटेल देनी है, चैट के अंदर डाल दें प्लीज। यहां पे मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूं कैसे है रहेगा। जैसे आप इस फॉर्म पे क्लिक करेंगे लिंक पे तो आप आ जाएंगे यहां पर, राइट। यहाँ पे आपने अपना ईमेल आईडी डालना है, अपना ऑफिशियल नेम क्या है, आपका email I D, contact number, WhatsApp number. दो बैच है, सुबह मॉर्निंग में ज्वाइन करना तो आप मॉर्निंग सेलेक्ट कीजिए, इवनिंग में सेलेक्ट आपको ज्वाइन करना तो आप इवनिंग में सेलेक्ट कीजिए। तो जो भी आपको एक सेलेक्ट करना है, एक सेलेक्ट करके आप यहाँ पे सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके पास में यहाँ पे एक thank you आएगा और उसी thank you के नीचे आपको दो व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक मिलेंगे। आप अगर मॉर्निंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो मॉर्निंग वाले पे क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए व्हाट्सएप ग्रुप। अगर आप इवनिंग वाला ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इवनिंग वाले ग्रुप में ज्वाइन करके क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए, राइट। आप दोनों चाहते हैं आप दोनों ज्वाइन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है आपको। फिर जैसे टाइम अगर मॉर्निंग में मिले तो आप मॉर्निंग में ज्वाइन कीजिए, इवनिंग में टाइम मिले तो आप इवनिंग में ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। तो आपने जल्दी से आप लोग जो है इसको ज्वाइन कर ले और ज्वाइन करके जो है आप अपनी क्लासेस को कल से शुरुआत कर सकते हैं हमारे साथ में। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है किसी भी पॉइंट पे तो ये हमारे कॉलिंग नंबर्स, व्हाट्सएप नंबर्स, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट और हमारा एड्रेस जो है वो यहाँ पे आपके सामने है। तो ये भी आपको अभी थोड़ी देर में आपका जो वो ग्रुप है व्हाट्सएप का वहां पर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है जी। तो ये आपका आज का हमारा इंट्रोडक्शन सेशन था और इसमें अगर कोई I am sure कोई आपका सवाल नहीं होगा, कोई डाउट नहीं होगा, सारी चीजें मैंने क्लियर कर दी हैं। लेकिन कोई भी डाउट है, कुछ भी है तो डेफिनेटली आप लोग जो है कल की जो, क्योंकि कल मैं आपको पढ़ाने वाला, कल से मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो कल से पहले सेशन होगा, सेशन के बाद में आपको जो है मैं टाइम दूंगा, अनम्यूट करने के राइट्स दूंगा। आप अनम्यूट करके मेरे से जो भी बात करनी है, मेरे से जो भी आपके डाउट्स है क्लियर करना चाहते हैं, वो आप पूरा पॉइंट टू पॉइंट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है जी। सो आज के लिए इतना करते हैं। I will see you guys tomorrow same time, लेकिन फॉर्म फिल कर दीजिएगा क्योंकि आगे की जो क्लास का जो नोटिफिकेशन है मॉर्निंग का और इवनिंग का, वो आपको ग्रुप के अंदर जो भी आपका रेस्पेक्टिव ग्रुप होगा, मॉर्निंग वालों को मॉर्निंग में मिलेगा, इवनिंग वालों को इवनिंग में मिलेगा। ठीक है जी, thank you guys. और आपके ग्रुप में भी ये फॉर्म दे दिया जाएगा सो that कि अगर कोई यहां से मिस कर जाए, वहां पे ज्वाइन करना चाहते हैं, वहां से भी ग्रुप को, ग्रुप के अंदर से भी इस फॉर्म को फिल कर सकता है। चलिए, thank you, good night everyone. Definitely सारी चीजें अभी आपको शेयर कर रहे हैं।